मैं मुकेश परिहार यूटेकेट में के यूटूब चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत करता हूं वंदन करता हूं मॉस्ट वेलकम आज की सुबह की छे बज़े वाली क्लास में तो छे बज़े वाली क्लास में हम पढ़ रहे हैं एंटोनिम्स, सिनोनिम्स, तीन वर्ड लेंगे उसके सिनोनिम्स और इंटोनिम्स पढ़ेंगे उसका इंग्लिश मीनिंग पढ़ेंगे and one word substitution for five words ओके तो लेट से स्टार्ट विट एनरजी, विट इंथियूजम, हैवे नाइज दे, ओके word number 50, 50 है आपका which, which का मतलब क्या होता है, विशेशग्य विशेशग्य का मतलब, जो जानकार हो किसी चीज का, किसी चीज का जो जानकार हो किसी चीज के बारे में जो बहुत अच्छी तरह से जानता हो, उसको बोलते हैं which जैसे कि हम उसके लिए जनरली क्या होता, एक्सपर्ड भी बोलते हैं जिनियस भी बोलते हैं, प्रोडिगी भी बोलते हैं तो इस प्रकार से जो होता है उसके लिए तो यहाँ पर वीज के लिए होगा ए परसन वी ते वेरी हाई लेवल उप स्किल जिसका उच्च श्रेणी का जो उसमें कोशल हो, ज्यान हो, किसी particular area particular area का मतलब जिसे maths का कोई वीज हो, कोई physics का वीज हो जिसे Mr. Anand जो है, वो maths कि थे, तो इस प्रकार से क्या है यहाँ पर? वीज है मतलब विशेशक्य, इसके synonyms के बारे हम बात करेंगे तो इसका synonyms होता है जिनियस, expert और pro-dee, ओके? और इसका जो enternym होता है, amature, amature का मतलब आपने यह बी one word substitution में पढ़ा होगा, amature का मतलब होता है आपका जो no सिखिया या फिर जो शोकिया होता है, और apprentice, apprentice का मतलब क्या होता है? अप्रेंटाइस का मतलब क्या होता है बताइए अप्रेंटाइस का मतलब होता है प्रक्षिक्ष्यू प्रक्षिक्ष्यू मतलब होता है जो भी प्रक्षिक्षन ले रहा है उसको बोलते हैं प्रक्षिक्ष्यू अमेचर का मतलब होता है नो सिखिया या फिर जिसको होता है जो वो शोक से काम करता है, शोकिया, देखिए, अब जो शोक से काम कर लिया था, जिसे एक दिन घर में काम कर लिया, खेती में काम कर लिया, तो वो शोकिया हो गया, पर जो हमेशा करता है, वो हमेशा करके उसमें माश्ट्री हाले सिल करता है, उसको बोलते हैं हम वीज, ठीक है, यहाँ पे अपने जीनियस, एक्सपर्ट और प्रोडिगी और इसके बाद इसका जो सेंटेंस है, He is a Veej of Mathematics, यहनि नाउन के रूप में, तो वह Mathematics का विशेशग्य है, वह Physics का विशेशग्य है, वह बोलने का विशेशग्य है, तो इस प्रकार से विशेशग्य की जो बारे में बात करते हैं हम यातन, ठीक है, अब यहाँ पे वीच का जो है, अब वीच को वर्ब की रूप में भी उसकरते हैं, ध्यान रखिएगा, किस की रूप में वर्ब की रूप में, तो वर्ब की रूप में वीच का जो मतलब होता है, वह होता है, हिजिंग साउंड, क्या होता है, लिख लिजिएगा इसका, हिजिंग साउंड, Hising का मतलब होता Hisies करने वाला है जैसे साफ His करता है तो इसको हिंदी में बोलते है Sun Sun की आवाज क्या आवाद की होती है Sun Sun की आवाज जैसे कि आपके सामने कोई गाड़ी जा रही है जैसे किसी ने आपके यहाँ पे पत्थर फेका और पत्थर आपके कान के वहाँ से निकल की आ तो शू करके निकला हो तो शू करके जो निकला रहता है उसको बोलते है Sun Sun की आवाज तो क्या होता है Sun जैसे a stone passed इना with a sound of which यानि वीज के sound से वो निकला वीज मतलब sun करके निकला तो which का मतलब क्या होता है sun sun करके जो आवाज होती है उसको बोलते है which बोलते है तो ठीक है तो which का मतलब होता है to make a to make a hissing sound मतलब क्या होता है sun sun की जो आवाज करता है like an arrow arrow का मतलब होता है तीर की जैसी जैसे अभी तीर होते है शू करके जो तीर छोड़ते हैं उस प्रकार से जो आवाज होती है उसको बोलते हैं which means विशेशक विशेशक गयो होता और वर्ब की रूप में होता है इसका मतलब होता है संसन की आवाज करना चली हम अगले वर्ड की तरफ बढ़ते हैं नेक्स वर्ड इसे बेनल मतलब होता है एडजेक्टिव के रूप में होता है इसका मतलब होता है साधरान साधरान का मतलब होता है बोरिंग बोरिंग का मतलब बोरिंग होता है जैसे कि यहाँ पर होता है बोरिंग ओर्डिनरी या नोट ओरिजनल यहाँ पर क्या होता है? इस प्रकार की जो चीजे होती है बेनल सीन, ठीक है? आगे चलते हम इसके सिनोनिम्स की तरफ ओडिनरी, कॉमन, जनरल, इनसिग्निफिकेंट, युजूल, है ना? और इस प्रकार की जो चीजे होती है, वो सिनोनिम्स है मतलब बिल्कुल एक दम साधान से रूप में से, तो यह general, insignificant, usual, common, ordinary, यह सारे क्या है, synonym से, और entronym से इसका क्या होगा, new, entronym से इसका क्या होगा, देखिए, इसका entronym होगा, new और original, और इसका use होगा, the stories of the latest movies, यानि अभी जो हाली में जो movies आती है, और उनकी जो कहानिया है, वो बड़ी साधरान होती है, कुछ भी समझ में नहीं आता है, तो यहाँ पर आपने बेनल पड़ा, next word हम पढ़ते है, होंचो, होंचो का मतलब क्या होता है, प्रमुख, यानि meaning the person in charge, जैसे होंचो बाय, प्रमुख लड़का, होंचो चीफ, होंचो प्रमुख राजा, तो इस प्रकार से होंचो का मतलब क्या होता है, the person in charge, जो चार्ज लेके रहता है, जो उसको बोलते हैं होंचो, synonyms इसके बारे हम बात करते हैं, तो synonyms होता है, boss, chief, manager, या headman, ठीक है, और antonyms के बारे हम बात करते हैं, तो antonyms इसका होता है, employee, जैसे कि जो प्रमुख होता है तो प्रमुख की जो निचे काम करता है, वो क्या होता है, या तो employee होता है, या फिर क्या होता है, worker होता है, और इसका sentence है, he is definitely the honcho in that company, देखिए, एक आदमी है, या आदमी है, एक पाल्टी चल रही है, पाल्टी में क्या होता है, सब लोग उससे आके हाथ मिला रहे हैं, और sentence बोल सकते हैं, he is definitely the honcho in that company, चलिए, आगे चलते हैं हम आमरे पास one word substitution की तरफ, one word substitution मतलब होता है, एक अनेकों के लिए एक शब्द, ठीक है, अब ए लेडिज अम्रेला, अब लेडिज अम्रेला मतलब होता है, ध्यान रखिएगा, लेडिज अम्रेला बहुत प्यारे चीज होता है, जैसे कि पता आपको गर्मी पढ़ती है, तो महिला है क्या होती है, घर से एक रंग भी-irंग के च्छाते लेके निकलती है बाजार में, तो उनकों बोलते है महिलाओ का च्छाता, यानी छत्री बोलते है उसको generally, तो छत्री जो होते है, वो कौनची चत्री होती है, महिलाओं की चत्री होती है ठीक है? तो महिलाओं की चत्री को बोलते है पेरासोल पेरासोल क्या बोलते है? यह चत्री और यह पेरासोल का मतलब होता है जैसे की the girl the ladies always used पेरासोल in summer मतलब हमेशा यूज करती है क्या करती है? पेरासोल करती है पेरासुल का मतलब होता है गर्मी की जो छत्रिया होती है ठीक है ए लेडिस पर्स महिलाओं की छत्रिया भी हो गई और महिलाओं के जो पर्स होते हैं उन पर्स को भी बोलते हैं रेटिकूल क्या बोलते हैं रेटिकूल बहुत ही प्यारा वर्ड है रेटिकूल रेटिकूल का म और वो छत्री किसकी? महिलाओं के लिए, गर्मियों की छत्री और लेडिस पर्स का मतलब होता है, इस्त्री का बटुवा इस्त्री का बटुवा, ठीक है? रेटिकूल होके है अब आगे बात करते हैं, the passage of soul, after death from one body to other passage of soul, passage का मतलब होता है, कुछ जगह, है न? of soul, मतलब जो आत्मा के लिए कुछ जगह होती, after death from one body to other यानि आत्मा जब एक शरीर से निकल कर दूसरे शरीर में जाती है तो वो जो जगह होती है, उस जगह को क्या बोला जाता है? तो उस जगह को बोला जाता है, बहुती प्यारा वर्ड है ये भी क्या बोला जाता है उसको, transmigration, transmigration, त्यहान रखिएगा, transmigration, हिंदी में इसका आर्थ होता है इस्थाना तरगमन इस्थाना अंतरगमन तो ये इस्थाना अंतरगमन जो होता है, उसका मतलब होता है, जब आदमी मर गया मरने के बाद उसका आत्मा शरीर छोड़ने के बाद किसी दूसरे शरीर में जाती है, तो जब ये जो पेसेज होता है, जब वो खालिस्थान होता है उसको हम बोलते हैं, इस्थाना तरगमन, ठीक है आगे चलते हैं हम हमारे वर्ड की तरफ, medical examination of the dead body कोई एक मरत शरीर है, उसका अगर कोई medical examination कर रहा है, चिकित से कोई direction कर रहा है, तो उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं, पोस्ट मार्टम ये वर्ड तो आपके लिए बिल्कुल किया जाता है, उसको बोलते हैं, पोस्ट मार्टम, ठीक है, अब आगे चलते हैं हमारे पास, 90, deviation or departure from common rule, deviation का मतलब होता है, पत ब्रष्ट हो जाना, जैसे ये एक रास्ता है, ये एक रास्ता है, उस रास्ते में क्या होता है, आपको चलना इधर है, ये रास्ता है, पर आप चल इधर रहे हैं, तो ये क्या हो रहा, deviation हो रहा है, ये departure, departure का मतलब होता है, वहां से रवाना हो जाना, from common rule, common rule का मतलब होता है, जो एक rule बना रखा है, सरकार ने ये ये रूल बना रखा है, जैसे कि थोड़ी is normal, यानि जहां पर rule बनाए गए, उन rule को पालन न करना, पालन न करके, उसको क्या करना, उसको deviation करना, उसको तोड़ना, तो उसको बोलते हैं, generally anomaly, क्या बोलते हैं, उसको anomaly, anomaly का मतलब होता है, नियम हिंता, नियम हिंता, नियम हिंता का मतलब होता है, नियम को तोड़ना, नि उमने कितने वर्ड पढ़े देखिए सबसे पहले वर्ड जो पढ़ा आज आपनोंने विज विज का मतलब क्या होता है विशेशग्य बेनल साधरान और होंचो प्रमुख उसके बाद यहां पर पांच वर्ड पढ़े लेडिस अंब्रेला पेरा सुल बोला जाता है इसको अनमल रूप से रूल को क्या है पालम नी करे डिपार्च करे उससे भाग जा तो अनमली बोला जाता है ठीक है नियम हिंता अब यहां पर जो आपके टेस्ट की बात करते है टेस्ट यूरसल ठीक है पिछला जो भी पढ़ाया हुआ हुए उसका बारे में तो हैव यू नोट क्या आपने पिछली सारी वोकेबलरी को अपनी कोपी में लिखा और क्या उनको याद कर लिया इफ यस देन प्लीज एंसर दो क्वेशन गिवन विलो अगर यह हां है तो नीचे दिये गए क्वेशन का जवाब दीजिए ठीक है इफ नो देन गो थू प्रिवेश वोकेब्स और अगर हां नो है तो आप क्या करिए जाइए और पिछली सारी वोकेब्स को लेक्चर को पढ़िए और उसके बाद इन क्वेशन को जवाब दीजिए ठीक है अब क्वेशन नमबर यहां पे पाँच है एंटर नाइमस अब दी वर्ड इसकूपर इसकूपर के एंटर इसका भी वन वर्ड लिखिए ठीक है तो इस प्रकार से आपने इंग्लिश में इतनी बाते सिखिए ठीक है आशा करता हूं कि यह चीज़े आपको समझ में आ रही हूं कि धीर धीर हम आपके पास तरब बढ़ रहे हैं और इन चीजों को बिलकुल समाईए वोकेबलरी कभी अच्छी लगती हो तो अपने दोस्तों को लाइक करवाईए शेर करिए सब्सक्राइब करिए और हमारे सब्सक्राइबर बढ़ाईए ठीक है बहुत बहुत धन्यवाद थैंक्यू सो मच जैहीन जै भारत